अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to my channel. अच्छा जी, आज Oman के लिए एक बहुत बड़ा दिन था क्योंकि वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स का जो सरमनी थी और जो मैचेस थे वो ट्रिगर हो गए और उसके साथ ही साथ Oman ने एक बहुत बड़ी फ़तह हासिल की है दस विकटों की, जो कि पहले मैच में मिली है Oman को, हाँ, पापुआ गिनी की टीम के अगेंस्ट। और उसके साथ ही साथ जो बांग्लादेश का मैच चल रहा है उसमें भी शकीबुल हसन जो है वो अब ऑलराउंडर जो है वो लसित मलिंगा से भी ज़्यादा उन्होंने विकटें हासिल कर ली है। तो ये बांग्लादेश के जो प्लेयर हैं शकीबुल हसन, उनके लिए भी एक रिकॉर्ड इसमें बन गया है Oman में। अच्छा जी, ये तो था कुछ ओवरव्यू। अब बात करते हैं काम की। काम की बात यह है कि अल्हम्दुलिल्लाह हालात नॉर्मल हो रहे हैं Oman में और एक पॉजिटिविटी की वाइब्स जो हैं वो हर तरफ से आ रही हैं। मतलब पहले जो मामलात थे, जो परेशानियाँ और जो फ़िक्रें लाहक थी लोगों को, वो अब अल्हम्दुलिल्लाह आहिस्ता आहिस्ता तकरीबन ख़त्म हो गई हैं, लेकिन कुछ अभी भी बाकी हैं। जो कुछ बाकी हैं उनमें कसब मुआश जो है वो नंबर वन है, क्योंकि बहुत सारे लोग जिनके बिजनेसेस तबाह बर्बाद हो गए थे कोरोना की वजह से, वो अब अपने रिवाइवल और अपने आप को दोबारा से रिकंस्ट्रक्ट करने, रीबिल्डिंग करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं और उसमें उन्हें एक टफ़ टाइम देखना पड़ रहा है इस वक्त। तो मेरी उन तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है जो इस वक्त इस टाइम से गुज़र रहे हैं कि हिम्मत नहीं हारनी, परेशान नहीं होना। जैसे वो वक्त गुजरा जो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक था, जिसमें आपको पता ही नहीं था कि कब आपकी दुकानें खुलेंगी, कब आपके कारोबार खुलेंगे, शोरूम्स खुलेंगे, आपके बिजनेस खुलेंगे और आप अपने दोबारा से स्टार्ट करेंगे बिजनेस। अब तो सब कुछ पता है आपको, अब खुल रहा है, दिख रहे हैं, लोग आ रहे हैं, कस्टमर्स की लेन देन चल रही है, अल्हम्दुलिल्लाह मामलात अच्छाई की तरफ जा रहे हैं, तो अच्छा ही होगा आने वाले दिनों में। लाइट का थोड़ा सा मसला होगा क्योंकि मैं इस वक्त कुरम बीच में हूँ और यहाँ पे कहीं लाइट है और कहीं लाइट नहीं है, तो इसलिए थोड़ा सा अप एंड डाउन चल रहा है। तो कारोबारों की भी इंशाल्लाह पॉजिटिव वाइब्स हैं, पॉजिटिविटी ही होगी आने वाले दिनों में। मज़ीद आप देखेंगे कि चीज़ें, रौनकें इस तरह से जैसे कैफ़ेटेरियाज़ भरे हुए हैं और लोग जो है वो एंजॉय कर रहे हैं, चिल कर रहे हैं, फ़न कर रहे हैं, जैसे पहले करते थे वैसे ही दोबारा से बिल्कुल इसी तरह से फिर से रौनकें बहाल होंगी, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट। मस्जिद हराम और मस्जिद नबवी को भी अल्हम्दुलिल्लाह फुल कैपेसिटी में खोल दिया गया है विदाउट एनी जो डिस्टेंस पॉलिसी थी उसके। तो वो ये भी एक पॉजिटिव साइन है कि सबसे बड़ी इबादत गाह अगर विदाउट एनी मतलब रिस्ट्रिक्शंस और वो खुल गई हैं तो इंशाल्लाह तमाम बाकी जो मसाजिद और जो चीज़ें बंद हैं वो भी इंशाल्लाह इसी तरह बिना समाजी फ़ासले के और बिना उसके अनकरीब उम्मीद है कि उस पर भी कुछ ना कुछ मामला आ जाएगा इंशाल्लाह। जब ये सारी चीज़ें हो जाएंगी तो फिर ये भी इंशाल्लाह हमारे पास से चला जाएगा। लेकिन जब तक गवर्नमेंट अनाउंस नहीं करती आपने इसको लगा के रखना है, क्योंकि वॉक वगैरह करते हैं तो वो सांस वगैरह फूल जाता है, तो इसलिए थोड़ी देर के लिए उसको रिमूव कर देते हैं। अदरवाइज़ ये आपने लगा के रखना है। Oman में अभी तक मास्क के लिए कोई कानून ऐसा आया नहीं है कि आप उसको रिमूव कर सकते हैं।
एन और वीज़ा से रिलेटेड और फ़्लाइट्स वगैरह से रिलेटेड मेरी कंप्लीट वीडियोस आपको इस वीडियो के लास्ट में भी मिल जाएंगी और वैसे भी आप मेरी प्लेलिस्ट वगैरह चेक कर सकते हैं। जो भी दोस्त, बहुत सारे दोस्त सवाल करते हैं, कमेंट करते हैं, तकरीबन हर टॉपिक पर ही मैंने वीडियोस बना के अपलोड की हुई हैं, तो आप देख लेंगे तो इंशाअल्लाह आपको आपके तमाम सवालों के जवाब मिल जाएंगे। आ, मुझे दें इजाज़त, दुआओं में याद रखें अपना और अपनों का बहुत ख्याल रखिए। मैं कोशिश करता हूँ कि वीडियो छोटी से छोटी बनाऊँ, क्योंकि बहुत सारे जो मेरे देखने वाले हैं मुझे कहते हैं यार हमारे एम जो है ना वो सर सैलरी कम है, पैकेज महंगा होता है, तो हम एम बीज़ बचाते हैं। तो मुझे आप लोगों के एम बीज़ का पूरा पूरा ख्याल है। मैं कोशिश करता हूँ जितनी कम टाइम में ज़्यादा बात कर सकूँ करूँ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।